हेलो स्टुडेंट अब आज हमने क्लास टेंथ का जो सर्कल चाप्टर है उसके कॉंसेप्ट को देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं किस टाइप के क्वेस्ट्ट पूछे जाते हैं मैक्सिमम कैसे कैसे कुछे जाते हैं उसके बारे में थोड़ा सा डिसक इसकिश करेंगे और फिर स्में कॉंसेप्ट देखेंगे कि आखिर कैसा कोश्ण रहेगा तो जो कैसे उसको इसली सॉल्व कर सकते हैं तो चलिए हम लोग इसको टाइप के एकॉर्डिंग रखते है टाइप वन टाइप टू करके इसको चेक करेंगे ठीक है कुछ हम लोग क्लास नाइट में पढ़े हैं उस चीज को पहले हमको याद रखने हैं उसको टाइप वन में रख लेते हैं ठीक है तो यहां पर इसका बहुत ज्यादा तो यहंते हमने रख लिया अब आप देखा कोई भी एक अर्म कोड़ खीच रहे है ठीक है यहां पर मैंने कोई एक कोड़ ले लिए ठीक है अब यह हमारा body रहो हमने रख लिया कि अगर में इससे से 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 इस कोड़ पर कोई भी लाइन न रो Storage धिके तो आप यहां से से मैं naming कर लेता हूँ O और C रख लेता हूँ ठीक है तो यह हमारा 90 degree बनाता है कितना degree form करेगा भाई 90 degree form करेगा और यह इस code को equally बाट देता है ठीक है तो पहला concept क्या आया कि OCA is equal to OCB is equal to 90 degree यह first thing आपको anyhow याद रखना है ठीक है next हमारा क्या है कि यह जो code है वो जो line खीचा गया है circle के center से वो उस code को बिल्कुल equally बाटता है तो इसमें हम लोग second thing को भी लिख लेते हैं कि जो AC होगा भाई वो आपको CB के equal होगा यह पहला concept रहा जैसे आप suppose that मानिए यह आपको 8 है तो यह प्रक्राइब कितना होगा where C भी कितना यह जागा वो जाएगा उसी तरह से यह अगर 11 तो यह आपको 5.5 हो जाएगा यह भी आपको 5.5 हो जाएगा ठीक है तो अगर ऐसा कभी नेट आया तो हम इससे related question को देखेंगे ओके नेक्स्ट में जाते हैं टाइप नमबर 2 में ठीक है इसे में क्या हम लोग दे लोग देखनों कि वे जैसे कोई भी एक सरकल है हमारा राइट हम यहां से सरकल को ड्रो कर लेते थे ठीक है अब एक साइप्रॉक्स आइडिया जगा गाएं कि जैसे यहां पर सौने नहीं होगा कहीं पर एक सेंटर रख लेते हैं अब इस सेंटर पर यहां से एक मैं आर्क को रिलेट करके एक एंगल ड्रो कर रहा हूं यह वला एंगल समझ बता रहा हूं यह सेंटर पर यह एंगल मैंने क्या किया भाई ड्रो किया तो इसका नाम मैं इस आर्क का नाम AB रख रहा है यह आर्क है भाई याद रखिएगा आर्क आर्क आपको AB रहा तो इस आर्क से जब सब्टेंड किया गया एंगल कहां center पर और same इसी आर्क से इस circumference पर कहीं भी एगर एंगल सब्टेंड किया जा रहा है तो वो इस वाले एंगल का क्या होगा double होगा चलिए देख यह डो कर लिए ठीक है तो अगर यह ठीटा है ना suppose that मालीजी यह ठीटा है तो यह वाला हमारा कितना होगा two thीटा हो जाएगा ठीक है यह वला एंगल क्या हो जागा थीटा हो ठीक है तो यह second case हुआ यहाँ पर मैंने c रख लिया ठीक है तो इसे से result हमको क्या मिला भाई penser cricket यह इस circumference पर जो नया इंगल सब्टेंट किया गया है वो उसके twice के equal होगा ठीक है तो यह type 2 में रख लेते हैं अब आप देखें type 3 में हम लोग आ जाते हैं लेकिन याद रखना है आर्क आपको क्या होना चाहिए यहां पर same होना चाहिए देख रहें न यह आर्क मेंने same लिया आर्क आपको vary नहीं करना चाहिए आर्क डिपरेंट नहीं होना चाहिए तो यह type 2 के लिए रखें अब देखें type 3 में हम लोग इसी चीज को रखते हैं थोड़ा सा और अच्छा से देखते हैं जैसे मैंने फिर से एक circle रो किया अब की बार मैं आप लोग पढ़े हैं ना class 9 म हैं segment segment क्या होता है तो segment क्या होता है कि यह region between the code and arc मतलब code और आरग के बीच का जो छेत्र है area है वो हमारा क्या होता है segment होता है तो यहां पर एक और relation देता है कि जैसे माले जह हमारा से lam humility माइनर सिगम्न हो उपर वाला मेजर सिगमेंट हो जाएगा तो जब सेम सिगमेंट में यहां पर मैं लिख ले रहा हूं ठीक है सेम सिगमेंट सेम सेगमेंट ठीक है सेगमेंट अगर एक ही segment ही या हम यहाँ same segment नहीं लिखते हैं वो in one segment ठीक है one segment ठीक है अगर कोई एक segment में जितने भी angle subtract किये जाते हैं circumference पर ठीक है यहाँ से यहाँ से मैं यह draw कर लेता हूँ ठीक है center को छोड़के तो यह सारे angle आपस में क्या होते हैं भाई equal होते हैं यहाँ जितना यह होगा जैसे आप यहाँ पर कोई naming रख लो ठीक है मैं यहाँ से ऐसे रख लेता हूँ तो यह जितने भी angle यहाँ पर same segment में यह पूरा यह वाला region में जितने भी angle subtract किया जाएंगे वो सारे angle equal हो जाएगे ठीक है तो यहाँ से हमको result क्या मिला पहला result देख लेते हैं तो result मिला कि जो a b c होगा वह आपको a c d k equal होगा पहला चाहिए यह देखे हम लोग फिर देखिए अब type 4 में हम लोग देखते हैं थोड़ा सा type 4 को भी देख लेते हैं देखिए इसका भी बहुत ज् suppose that माली जी ऐसा तो नहीं होगा न कि हमको पता है कि जो segment होते हैं वह आपको क्या होता है कि एक region होता है जो कि code और आर्क के बीच का region होता है थोड़ा सा देख लेते हैं इधर कई side देखिए जैसे माली जी यह हमारा कोई भी एक circle हो गया तो इस circle में मैंने यहाँ से एक glide रो क्यों क्यों कि यह रहा code ठीक है ओके यह मेरा code है और यह आर्क है और इस code और आर्क के बीच का जो area है वह हमारा क्या होता है तो इस तरह से हमने यह भी देखा next देखिए तो इसमें अब ऐसा भी तो हो सकता है ना समझेगा स्रीज को मैं आपको connect करके ले चल रहा है सारे दुसरे से connected कैसे बनते हैं क्योंकि यह math है सब एक दुसरे को connect करके ही बनाया जाता है ठीक है इसमें देखिए तो ऐसा भी तो ह आइन को क्या किया ड्रो किया तो यहां से मैंने लाइन को अर्क उन्ह सरा ले तो यह वह वाला जो यहांतले ना यह आपको 90 ड्री बनाता इसका प्रू तरी हम लोग तो इसको हम डाइबीटर भी कर सकते हैं तो उस कोड पर अगर एंगल बना और सेम सिगमेंट में और कोई एक दुसरा एंगल बन जाएगा तो उस एंगल का जो वैली होता है वो 90 डिगरी होता है ठीक है हम यहाँ पर रख लेते हैं A O B ठीक है और C तो यहाँ पर क्या मिला मु ठीक है क्यों इसमें जो सरकला नो लोग करतें बहुत बड़ा चैपटर है बहुत अजीब लगता है ऐसा कुछ नहीं इसमें इसमें के मैं सब्सें बड़ा प्रबलम का होता है कि एक फिगर बनाएगा और उसी में बहुत सारे फिगर को व्योंट कर देता है तो समझ नहीं आता क्या आखिर करे क्या काocado करें सिग्मेंट का रिलेशन चेक रहें ठीग है ऐसे बहुत सारे चाहते रहाते हैं तो देखिए पहले मैं आपको एक क्लिरिफाइक कर रहा है कि आपको कॉश्चन में कहीं भी अगर ऐसा question रहे तो आप कैसे कीजिएगा ठीक है आप देखें जैसे मैंने यह एक figure बनाए और मैंने आपको क्या बताए कि जैसे यह center से जो भी angle subtend किया गया ओके यह आपको a b ठीक है और यह हमारा o रहा अब इस पर जितने type के angle सब्टेंट किया जाएंगे वह सारे angle आपको क्या होंगे भाई ट्वाइस के equal होंगे ठीक है देखिए कैसी अब यहां से मैंने यहां खीच लिए ठीक है तो यह भी तो आप देख रहें न से ड्रो कर दू यहां से और इसको मैं बिल्कूल उसी आर्क पर पास करऊ तो यह मेरा फिर से टूठीटा हो जाएगा समझ रहा ना आप figure के concept को देखिए कैसे लिख रहा हूँ अगर मैं यहां से कोई एक और इधर figure ड्रो कर दू और यहां पर जोईन कर तो यह भी मेरा कितना ह हो जाए ठीक है इस टाइप से बहुत वह figure को relate करता है ओके तो यह relation हुआ अब आप देखिए अगर मैं आप अभी फिलाल टूठीटा की बात कर रहे हैं ठीक है अब यहां से मैंने इसको लाइन खिशती है ठीक है तो अगर इसको मैं ज्वाइन कर दे रहा हूँ इस टाइप क्योंकि आर्क वाला वह क्या बोलता है आर्क में बोलता है कि जब कोई एंगल सेंटर पर सब्टेंट किया जाए ठीक है और सेम सरकॉंप्रेंस पर कहीं भी सब्टेंट कर दिया जाता है तो वह वाला एंगल ट्वाइस होता है इस वाले एंगल का ठीक है तो ऐसा होता है तो तो उसमें अगर अगर आप सिगमेंट को रिलेट कर रहे हैं जैसे यहां से मैं यह लाइन एंगल कर रहा हूं यह ठीक है तो यह जो एंगल है यह वाला एंगल यह सिगमेंट को रिलेट कर रहा है क्यों क्यों क्योंकि यह जो लाइन है वो सेम सिगमेंट को बता रहा है जो आ बी डी जो है ओर बी डी सी जो आपको किस चीज को बता रहा है in same segment same segment को बता रहा है ठीक है यहाँ पर मैं क्या लेक्ग रहा हूं अब देखे समझें taste विक ने च्शुन बेसे अब इसको अगर मैं फिलाहाल के लिए और तो आप याँ नहीं रख रहा हूं यहाँ हर खें कि रहा है तो देख रहा है ना एक ही स Navy मेंट के अंदर बना के नहीं बना तो उन दोनों का व्यल्यू क्या होगा सेम रहेगा ठीक है अब आप देखें थोड़ा सा यहां पर एक चीज और समझें जैसे मैं यहां से ले जाओ और इस बार इसी टाइप से यह पूरा मैं अगर मैं यहां से कोई शेंटर रो कर रहा है यहां पर मैंने सेंटर रो किया इस से मैं इस एंगल को यहां से इस एंगल को मैंने रो किया ठीक है तो आप समझें यहां ओ है तो इस बार क्या हो जाएगा कि अगर मैं इसको इरेज कर दो ठीक है इस वाले पार्ट को मैंने इस बार इस बार वो आपको किसको सो कर रहा है वो आर्क को सो कर रहा है तो यह आर्क रहा ना मेरा तो आर्क पर जो एंगल सेंटर पर सब्टेंट करता है और जो सरकंफरेंस पर कहीं भी सब्टेंट करता है तो यह वहला क्या होता है डबल होता है उसका ठीक है तो आप यहां स से क्या रख लोगे कि बी ओ सी इजीक्व convection टू एंगल और यहांसे बीओ सी इजेक्व B, D, C हो जाएगा ठीक है ये भी हो सकता है और भी बहुत सारे बन जाएगे तो आपको उसका relation हम लिखेंगे ठीक है तो आप basically आप समझे कुछ चीजों को समझना है कि अगर same arc और segment दोनों वो एक साथ लिख देता है ठीक है तो आपको check क्या करना है कि center से कहीं पर line join किया है कि नहीं किया है अगर वो center से line join कर रहा है तो आपको type 2 के बारे में याद रखना है क्यों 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 ये center से join करता है ये वहला क्या होता है twice होता है भाई इसके ठीक है तो यहाँ अगर को किसको दे रहा है एक ठीक कर रहा है on the same segment सीग्मेंट ठीक है एक ही सिग्मेंट मे डिलेट कर रहे है और एक चीज़ और आपको याद अगर तो आपको यह से निगल करें जैसे माली यहां पर कीए यहां पर कि याάλ रखना रénom कि जैसे यह सब्सकर एक हुआ अब यह उसी तरह से एधर डुंदे तब वहुत कितना डिनरे होगा समझ रहे हैं आप बात को वह बोल की आ रहे हैं तो आप कहीं भी सेंटर या जोaks पॉाइंट आपको सब्सक्राइब करेंगे तो आपको कितना डिग्री फॉर्म करेगा है आप लोगों को ठीक है आगे देखते हैं अब इसको थोड़ा सा इरेज करते ठीक है ओके अब आपको कैसे कैसे पूछे जाएंगे उसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं तो चलो भाई एक पहले हम सरकल यहां से ड्रो कर लेते हैं मैंने यह सरकल को ड्रोव कर लिया अब आप सोचिए यहां एक सरकल जब ड्रोव हुआ कोई यहां कहीना कहीं तो एक सेंटर देंगे तेंगे सेंटर मैंने ड्रो कर लिया अब ये सेंटर से सरकंफ्रेंälle करका कही भी अंगोर मैं ड्रो करता हूं तो यह आप को क्या बताएंगा अब हम इसके outside में कोई एक point ले लेते इस circle का अब मैंने outside में point ले लिया और मैंने इस line को क्या कर लिया भाई join कर लिया ठीक है तो हम क्या देख रहे है इसका naming भी कर लेते O, A और B रख लेते ठीक है तो यहाँ पर A, B जो है वह आपको क्या है tangent है और जो O, A है वह radius है और जिस point पर radius यहाँ contact कर रहा है इसको हम लोग point of contact करते है ठीक है तो कुछ पहले वाले lecture में हम लोग क्या देखे थे कि जब point of contact पर radius से कोई line row किया जाता है या center से कोई line row किया जाता है तो आपको कितना degree बनाता है 90 degree बनाता है ठीक है तो यह आपको कितना degree का angle form किया 90 degree का angle form किया ओके आकर यहां तक सभी बात अगर मैं इस point को ठीक है center को center वाला जो point है और यह जो आपको B है external point है उसको मैं join कर दो right यहां से मैंने इसको क्या किया भाई ज्वाइन कर दिया ठीक है यह मैंने ज्वाइन कर दिया तो यह क्या हो रहा है यह एक triangle बना दिया और यह कैसा triangle है एक right angle triangle है हम यहां link भी देते हैं कि o a b is a right angle right angle triangle और देखिए right angle triangle के बारे में एक बहुत ही famous mathematician सहब जिनका नाम पाइटोकोरस्ता उन्होंने क्या बताया कि जो अगर कोई right angle triangle है तो उसके 90 degree के जो in front molar side होगा वो आपको hypotenuse होता है और it is the longest side in the triangle और उस triangle का वो सबसे लंबा side होगा ठीक है तो उसमें वो relation भी एक बता है कि उसका relation क्या होता है तो उन्होंने क्या बता है कि जो उसमें जो सबसे longest side है वो hypotenuse का लेगा right और जो hypotenuse के square होता है वो perpendicular और base के square के sum के बराबर होता है ठीक है तो आप देखो ना यह 90 degree जैसे मैं इस figure को यहां separate कर लेता हूँ यहां मैंने इस figure को ड्रो कर लिए तो यह आपको कितना डिग्री है भाई 90 डिग्री है और 90 डिग्री के सामने का जो side होगा वो हमारा क्या होगा हाइपोटेनस होगा ना 90 डिग्री के सामने में कौन है यह वला side हो तो वो हाइपोटेनस हो जाएगा और अगर यह हाइपोटेनस हुआ तो यह radius इस circle के लिए तो radius का काम कर रहा है बट अगर इसको मैं separate करूँगा तो वह तो base की तरह काम करेगा और यह दुसरा कोई कि एक्साइट की तरह काम करेगा पर पर यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे अप देख रहें कि एक राइट यह ट्रहं मै प्तोगर्ण सहाप क्या बता है कि उसमें जो हाई-पर स्कौइर के बराबर हो तब आपत्स बेसिक सी एक बात समझि Souls कि यहां पर मैथ का रूर्ल ह c बड़ा कॉंसेप्ट है इससे बड़ा कोई कॉंसेप्ट ही नहीं होता मैद का कि अगर कोई भी माली जो क्वेश्चन है वह आपको सपोस्ट चार टर्म से मिलके बना तो वहां पर उसको तीन का वैलू देना पड़ेगा जैसे यहां पर आपको देखिए है पी है और बी ठीक ह and the length of hypotenuse is 10 cm find the base is question is right or wrong question is wrong why because hypotenuse base and perpendicular is make this relation ठीक है यह इस relation को बताता है लेकिन आप तो बोल रहे है कि सिर्फ hypotenuse का value दिया हुआ है और base का value बताई तो क्या यह possible है possible ही नहीं क्यों कि कि अगर कोई question तीन टर्म से बना है तो वहां पर उसको 2 का value तो देना पड़ेगा तो इसमें वही चीज होता है इससे तीन question आपको easily solve हो सकते ठीक है अब suppose that देखिए समझेगा थोड़ा सा मैं यहां पर r का value ठीक है radius का value 5 cm रख लेता हूं ठीक है length between center to external point ठीक है length between between center to external point ठीक है external point आप देखो भाई यह सोच के आपको रखना है question तो वह set करके देगा ही देगा आपको भी अगर ऐसा कुछ बना रहे हैं तो आपको भी सोच के रखना है कि यह जो है इसके सामने में हैं तो हम एक ऐसा value देंगे जो इन दोनों value से बड़ा होना चाहिए तो हम यहाँ पर चले भाई 13 रख लगते हैं यह हमारा 13 हो गया तो आप देखो यह वाला value हमारा कितना है 5 है यह वाला value हमारा कितना है 13 है और यह नहीं यह का रहा है कि center to यह वाला ठीक है तो यह 13 cm हो गया तो आप से पुछेगा कि बताई what is the value of a b a b का value क्या होगा तो आप असार नहीं से निकाल सकते हो ना क्यों कि आपको पता चल रहा है कि 90 degree के सामने कौन है यह तो यह hypotenuse हमारा हो जाएगा ठीक है इसमें यह हमारा क्या होगा भाई बेस हो गया यह हमारा क्य हुआ है यह हमारे रिलेशन हो गया अब ओ भी तो दिजाया नहीं आपर 13 का सकॉर्ड ओके आप ओ यह हमारा कितना है यहां से देख लोगा पांच है तो फाइप का सकॉर्ड और इस इक्वल प्लस ओके यहां पर आपको क्या देखो प्लस a b का स्कॉर्ड आप देखो बस एक cD sqr ko यहां रखो देखो आप क्यों ऐसा करोगे यह तो आपको याद करने की ज़रू थे हम इस ही में जिसका फ्रॉं में जिसका वैलू रहेगा कुछ आपको यहां से स्कॉर्ड रखने पडाईगे कम से कम एक से 30 तक आपको इस्क्वàiर याद रखने पड़ेगे कि अगर में अच्छा करना है तो ठीक है कि आप बहुत सारे डिफरेंट टाइप के अब एक्जाम्स देखेंगे उसमें छोटे-छोटे स्क्वाइर रूट को दे देता है तो आपको जितना देर टाइम निकालने में लगेगा उतना दिर में कर याद रहेगा तो इसली हम कर सक है ठीक है तो आप यहां से इतना कर लिए अब देखो भाई यह कॉंस्टेंट है यह भी कॉंस्टेंट है तो यह इस साइट क्या कर रहा है उसको यहां से 169 को यहीं रखता हूं और इस 25 को मैंने यहां कर दिया राइट अब यह आपको AB हो जाएगा AB का स्क्वाइर हो जाए है तो इधर आएगा तो कितना आजएगा रूट हो जाएगा और यह आपको कितना 12 सेंटीमीटर AB का वैलू आगया अब आप इससे जैसे ही आपने यह किया आपने तीन कॉस्टेंट कर लिए ठीक है अब आप बेसिक सा बात देखो कि यहां पर मैं निकलेता हूं यह 12 तो व O B is equal to what? O B का value मैंने what लिख दिया अब मैं यहां से A B का value लिख ले रहा हूं ठीक है A B का 12 मैं रख ले रहा हूं और यहां से O A का value मैं 5 रख ले रहा हूं ठीक है आप बेसिक सी बात समझे पहले यहां पर क्या दिया था? A B का निकालना था वह आपको O A का दिया हुआ था O B का दिया हुआ ठीक है इस बार आपको O B का दे दिया AB का value दिया O A का value दिया तो आप देख रहे ना इसमें वह क्या कर रहा है कि कभी radius का value दे रहा है Hypotenuss का value दे रहा है, तो आप से altitude का value पूछ रहा है, कभी altitude का value देगा, radius का value देगा, तो आपको Hypotenuss का value पूछीगा, ऐसे ही वो बहुत सारे question को क्या करते रहता है, पूछते रहता है, ओके, तो इतने दूर समझ में आया ना तो इससे आप तीन question clear कर चुके हैं आपको language को थोड़ा सा read कर ले ना radius कौन सा है हाइपोटेनस कौन सा है यह कौन सा है ठीक है और इस तरह से आप इसको यूज कर लिए और यह आपको याद करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है सिर्फ आप इसी को याद रखिए गर ठीक है जिसको आपको जरूरत होगा उसके जगा पर values को put कर देंगे मतलब यह गलत नहीं है यह तो बना ही है ना इसी से तो बना ही है तो गलत नहीं है बड़ आपको सिर्फ यह वाला याद रखना है और वाकी सब इसको एरेंज करते जाना है उसको चेंज कर करके हमको चेक कर लेना ठीक है तो थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं बोट को अब फिर आगे देखेंगे तो मैंने board को clean कर लिया है, ठीक है, चले आगे देखते हैं, इसके बाद हम लोग क्या देखेंगा, जैसे हम लोग tangent का तो relation अभी देखेंगे, अब इसमें हम लोग concentric circle के बारे में देखेंगे, ठीक है, ये भी बहुत important question को आपको क्या करते हैं, form करते हैं, ठीक है, चले शुर कर लेता हो, और हम लोग क्या जानते हैं, कि concentric circle होता क्या है, ठीक है, पहले इसको थोड़ा सा सुन लेता है, हम लोग करते हैं कि two circle are set to be concentric, if their center is same, अगर कोई भी आप math के differentiation को आप, मतलब stage में मत्याद किजिएगा, बुक से मत्याद किजिए, आपने से बनाएए ना, कि concentric कहेंगे, कब कहेंगे मैं, जब उन दोनों का center same होगा, ठीक है, तो हम बोल सकते हैं, कि two circle are set to be concentric, if their center is same, अगर उसके center क्या हो जाए, same हो जाए, तो आप देखो, यहाँ से मैंने इसके center को बना लिया, अब इसमें देखिए, आप खुद समझे, जैसे दो circle है, तो दो radius ब बनाया, और मैंने O, B यहाँ से बनाया, ठीक है, दो radius है, इसको मैं small r रख रहा हूँ, इसको मैं capital r रख रहा हूँ, तो आप basic सी बात देखो, जब बना, यहाँ तो tangent खिचा ही जा सकता है, tangent खिच सकते हैं, क्योंकि दोनों circle से एक-एक tangent खिच लेते हैं, तो मैं क्या कर रहा अब मैं यहाँ से फिर से इस point से जैसे B जो point of contact है, क्योंकि बड़े वाले circle का point of contact A है, और इस छोटे वाले circle का point of contact क्या है, भई यह B है, तो इस B से मैं इस line को क्या कर रहा हूँ, draw कर रहा हूँ, ठीक है, और मैंने यहाँ तक join कर ले, ठीक है, थोड़ा से यह आपको close है, तो आप देख रहे हैं, यहाँ से भी question बनाया जा सकते हैं, मैत के कोटिल, बहुत सारे question बनाया जा सकते हैं, अब एक basic सी बात याद रखियेगा, इतना तो आप समझ सकते हैं, कि लिखा हुआ, मान लेजे question में ऐसा लिखा रहा है, कि in two concentric circle, their radius is 8 cm and 5 cm, 10 cm and 4 cm, ऐसा कुछ ल लिख रहा है, तो 10 वोल बड़े वाले circle के लिए बात कर रहा है, अगर वो 5 लिख रहा है, तो छोटे वाले circle के भी बात कर रहा है, ठीक है, तो इस तरह से आप इतना तो समझ सकते हैं, तो अगर मैं कह रहा हूँ कि यह जो capital R है, इसका 8 cm में रख लेता हूं, ठीक है, और य कि जैसे कोई भी circle है, यहां से यह आपको बना रहा है, तो इसमें क्या होना चाहिए, किसी में से, तीन में से, जैसे यह hypotenuse है, 90 degree वाला value हो जा रहा है, बेस हो जा रहा है, तो इन तीनों में से किसी 2 को तो उसको देना पड़ेगा, तो अब यहां भी तो चीजे है, दो लाइन की है, तो मैं क्या देख रहा हूँ, कि एक triangle बना रहा है, और फिर से वो कैसा triangle है, right triangle triangle है, क्यों, क्योंकि यह आपको 90 degree, present per draw कर रहा है, तो यह आपको कितना degree बनाएगा, 90 degree बनाएगा, तो इसमें से वो किसी एक को दे देगा value, समझेगा थोड़ा सा, जैसे आपको चाहे तो BC का value देदे, ठीक है, या AC का value देदे, या OC का value देदे, इस तीनों line से किसी एक का value हो देगा, और पूछेगा, दुसरे वाले का value पूछ लिया जाएगा, ठीक है, तो चलो भाई, हम रख लेते हैं कि जो AC है, 15 cm है, suppose that मैं कह रहा हूँ, कि यहाँ पर जो, आपको question मैं mark कर दे रहा हूँ, OA जो है, 8 cm है, OB जो है, आपको 5 cm है, and AC जो है, वो आपको 15 cm है, आप से पूछा जा रहा है, कि बताए, OC का value क्या होगा, और BC का value क्या होगा, ठीक है, ऐसा question आपको दे दिया, तो आप basic सी idea एक लगा सकते हैं कि फिगर को वो कैसे कर सक्किया है, ठीक ह तो इस वाले को erase कर दे रहा हूँ, ठीक है, यह सब हमारे पास कुछ भी नहीं, ठीक है, यह हमारे पास अभी फिलाल कुछ भी नहीं, ओके, तो अगर ये सब कुछ नहीं है, तो यह हमारा फिर से पेले वाला concept आ गया की नहीं? गया एक triangle आ गया जो कि right angle triangle में क्या होता है कि यह जो 90 degree के सामने OC हो क्या हाइपोटेनस है तो हाइपोटेनस का square जो होता है वो आपको altitude और base के square के equal होता है ठीक है तो यहां से तो हम OC निकाल सकते ना असानी से OC is equal to लिख सकते है न तो OC square is equal to क्या लिख सकते OC square is equal to OA का square पलस आपको AC का square इतना तो लिख सकते है न अब आप देखो OA का value कितना भाई 8 है तो हम यहां पर 8 का square लिख लेते हैं पलस 15 का square लिख लेते क्योंकि AC का value कितना है 15 है और यह मैं OC को OC रखता हूं ठीक है अब आप देखो 64 आ जाएगा और यहां पर 15 का 225 मैंने क्या अभी आपको बोला कि आप कम से कम 30 तक के square याद रखो ठीक है अब आप देखो OC का square यहां से कितना जाएगा 549 हो जाएगा 268 हो जाएगा ठीक है और आपको यह 2 हो जाएगा अब OC का square आप OC is equal to कितना अंडरूट ठीक है 289 अब आप देखो मैं आपको डिरेक्ट बता रहा हूं जैसे इसके unit place पर क्या है सेबन स्वरी नाइन तो अगर unit place पर किसी भी स्कॉयर का unit place पर अगर 39 होता है तो वो सिर्फ दो ही number से कटेगा अगर पर्फेक्ट में जा रहा है तो तो 3 से लगेगा या तो 7 से लगेगा कि 7 से जा 49 होता है 169 होता है फिर उसके बाद वाले टर्म को आप जाएए ना 17 तो 17 का कितना होता है अगर उसके unit place पर सेबन है तो 7 से जा 49 हो जाएगा 17 का आपको कितना होता है 289 हो जाएगा अब एक बार आप इसको चेक भी कर लो ठीक है आप बना भी सकते हो देख लीजेगा आप लोग करके 17 यह हमारा क्या होगा वन इसका और 7 इसका ठीक है तो यह मेरा क्या हुआ इसका वैलू है ठीक है इसका कोई काम ने इसको इरेज कर लेते देखें अब यह हमारा 17 क्या आगया भी और O, C आगया अब मैं क्या कर रहा हुआ कि इसको फिर से जोईन कर दे रहा हुआ है तो अब आप देखो यहां से यह वाला जो वैलू है 17 सेंटिमीटर तो आ चुका है और यह फाइफ है तो इस तो आप देखो यह 90 डिग्री है यह 90 डिग्री के सामने कौन होता है हाइपोटेनस होता है ठीक है तो यह मेरा जो OC है वो क्या है हाइपोटेनस है तो BC square अब यहां पर देखें एरेंज करते हैं OC square is equal to OB square plus BC का square इतना रहा ठीक है यह हमारा question set हो चुका है अब आप देखो OC कित्ता दिया हुआ है 17 तो 17 का square कर लिजे आप उसके बाद OB आपको कित्ता दिया हुआ है 55 का square कर लिजे और BC को हम यहीं पर रखते हैं अब देखें 17 का तो अभी हम लोग ने पढ़ाना 289 होता है और यह 5 का square है तो इसको हम इधर ले आते हैं और यहाँ पर BC रख लेते हैं अब देखें 9 में से 5 आया तो 4 और यहां से 8 में से 2 आया तो 6 और यहां से आपको कित्ता आ जाएगा अब देखो जब आपको square root देखेंगे उस lecture में तो आपको बताया गया है कि अगर जिसके unit प्लेस पर आपको मालने जे 0 है 4 है 1 है 4 है 5 है 6 है तो इस सब का बनाया जा सकता है perfect square लेकिन sometime क्या होता है कि वो किसी number का square भी होना चाहिए तो अब हमको confusion है कि यह square है या नहीं है तो एक बार check कर लेते हैं यहां पर 264 ठीक है आपको क्या पता है कि पहले pair ले लेते हैं तो यह कित्ता बहली हो जागा ना तो आपको कित्ता लिखेंगे 1 लिखेंगे और यहां से कित्ता 1 और यह 64 यहां से 2 आ गया ठीक है आप एप इस एक idea लगाई है तो कितना आपको फिफटी है तो अगर 2 एट जा 16 करते तो बहुत ज्यादा हो जएगा फाइब से करते हैं उसी से करते है ठीक है तो शीक से 6 जा कितना हो जाएगा 36 और 6 टूजा 12 और 3 15 ऐखेंगे यहां से 14 में से 4 से 14 से 6 आया तो 8 और यहां से कितना आ 16 और पॉइंट सम्थिंग ठीक है तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं 16 पॉइंट सम्थिंग एप्रोड मेंट यह क्या क्या करेंगे बाइज तो 2-0 फूर्वर्ड करेंगे ठीक है तो अब यहां से 6-2-6-12 यहां से 3 आया आप यह एट है तो कितना से करते हैं 2 से कर लेते हैं ठीक है तो 2-2 जा 4-2-4-3-2-6 ओके तो यहां पर कितना जागा 6 यहां से 5 और यह आपको 1 अगर करते हैं तो ज्यादा हो जाता है तो यहां पर इतना एप्रोक्स ठीक है यह हमारा सेंटीमीटर एप्रोक्स है भाई याद रिखेंगे एप्रोक्स तो इस तरह से हम ऐसे question को क्या कर सकते हैं बना सकते हैं अब देखिए एक और आप छोटा सा concept को आप देख लीजिए जैसे माले जिए concentric circle है ठीक है तो यह हमार concentric circle वहां इसके inside में कोई एक में circle ट्रोव कर ले नहीं तो अब एक ऐसा तो code होता है न जो छुटे वाले circle के लिए की तरह काम करेगा जबकि बड़े वाले circle के लिए code की तरह काम करेगा ठीक है तो यहां से मैं एक line ड्रो कर रहा है यह मैंने draw कर लिया यहां से A, B तो A, B जो है वो बड़े वाले circle के लिए किस तरह का काम कर रहा है code की तरह काम कर रहा है जबकि वही छोटे वाले circle के लिए यह क्या है भाई टैंजेंट है जैसे यहां center रहा है तो यह इसका क्या हो जाएगा तो इसमें एक relation देता है वो मैं आपको बता रहा हूँ जैसे मालनी जिये कि यह मैंने इसको join कर लिए तो इसको मैं next में type next है ठीक है इतना दुन को मैं A रख लेता हूँ और इसको मैं B, a small b रख रहा हूँ और मैं आपसे पूछू कि A B का value क्या होगा, what is the value of A B तो इसमें related question बहुत सारा दे सकता है, थोड़ा सा एक बार देख लीजे जैसे आपको पता है ने कि कोई भी center से line जब row किया जाता है तो वो इस code को equally बारता है, जितना इधर होगा भई उतना ही इधर होगा, ठीक है, अब यहां से मैं O है यह, और इस को C रख लेता हूँ तो आपको तो पता है ने कि यह 90 degree बनाएगा, रैट, यह 90 degree 90 degree के सामने आपको यह है, तो hypotenuse हुआ, तो अगर मैं A C का square लिख रहा हूँ, तो क्या लिख सकता हूँ H का square, माइनस आपको कितना हो जागा भाई, P का square, तो H का value आपको कितना है, A है, तो यहां पर कितना हो जागा, A का square माइनस B का square, किसके लिए, A C square, अब A C के लिए आपको क्या value हो जागा, under A square, माइनस B square, यह किसका value है, A C होता है वहां आपको CB के क्या है equal ठीक है मतलब जो भाई AB है वहां twice of AC है AC के ज़स्ट दुगना के बराबर है तो अगर AC इतना हुआ तो हम यहां से लिख सकते हैं कि AB का जो value होगा वो 2 into under root AA square और minus BA square हो जाएगा तो यह हमारा क्या है भाई निकल के है तो यह concentric circle से एक और concept है ठीक है ऐसा एक concept दे सकता है एक और आप concept को देखी यहां पर समझें जैसे कभी-कभी मालने जी यह तो हम लोग पढ़ चुके हैं ऐसे फिर एक बार थोड़ा सा देख लेते ठीक है जैसे आपको यह मालने जी 60 degree है और यह आपको पूछ रहा है कि यह कितना होगा ठीक है तो A, O, B और C रख लेते हैं तो यहां हम लोग क्या जानते कि जो A, O, B होता है वो twice of A, C, B के बराबर होता है तो यह 60 है तो यहां पर 2 A, C, B रखेंगे और यहां से कितना आजएगा A, C, B और यह इसको क्या कर लेगा? कट कर लेगा तो यह हमारे कितना degree आ जाएगा? 30 degree आ जाएगा तो इसको हम लोग next example की तरफ देखें हैं ठीक है यह हमारा अगला example था और यह question रहा ठीक है ऐसे ऐसे बहुत सारे question आपको क्या करेंगे? पूछेंगे तो इतना हम लोग इस lecture में देखते हैं अब इसको फिर से मैं erase कर रहा हूं थड़ा सा, ओके? तो चलिए board erase हो चुका है अब और question को हम लोग देखते हैं ठीक है? चलिए शुरू करते हैं अभी जब हम लोग क्या पढ़े कि जैसे कोई भी एक circle है, ओके? यह हमारा, suppose that मानी जी एक हमारा circle है, इसके बाहर में मैं एक और circle बना रहा हूं जो कि concentric circle है, ओके? अब आप देखो यहां से मैंने इसका center row कर लिया, तो मैं क्या कर रहा हूं भाई? कि यहां पर एक tangent की चरा हूं, ठीक है? जो कि बड़े वाले circle के लिए क्या काम कर रहा है? वो आपको बड़े वाले circle के लिए code की तर लिए तो इसमें भी तो आप देख रहे हैं कि यहां से अगर मैं इसको join कर रहा हूं, ठीक है? यह तो यह आपको क्या बना रहे है? एक right angle triangle बना रहे है, यह भी side हमारा क्या है? right angle triangle बना रहे है, तो वो question कैसे देखा? वो मैं बता रहा हूं, ठीक है? जैसे suppose एट दे दिया कि ab का value है भाई, माल जीजी आपको 10 है तो ab relue आ आपको माल लेते हैं कितना लिए 24 cm लिख लेते हैं, A b का value 24 cm रक लेते हैं, अब वो आप से दिया कि जो इसका radius है तिक है? जो radius है, वो आपको 5 cm है तो आपको बताना है न है कि बताए हो एक का value क्या होग ठीक है जो यह वाला सरकल है उसका रेडियस आपको क्या है फाइप सेंटीमीटर है तो आप बताए ओ एका वैलू क्या होगा तो आप एप्रॉक्स आइडिया लगाए ना आपको मैंने अभी क्या बताया कि जो एसी होगा वो क्या होगा कि एबी के आधा के बराबर होगा ऐसा तो हम लोग जानते ना कि यह जूक चल गया ना कि इस Natalie यहां तक का यहां तक का is तो अब आप देखो ना यह 12 हो गया यह आपको इतना रहा तो हम यहां से लिख सकते हैं लेकिन यह से लिख सकाहरर को हमको पता है नहीं है अर्यां को कितना स्कौयर होजय आप यहां पर एक हैं क्या इसक्वाइर देखेश्छ यह तो उधर जाएगा तो आपको किस फॉर्म में जाएगा भई रूट में 169 तो यह कितना सेंटीमीटर हो गया 13 सेंटीमीटर तो आप देखे न सानी से निकाल लिए यहाँ पर तो आप समझ यह थोड़ा सा क्वेश्चन को समझे ठीक है इस क्वेश्चन का एंसर आपको कमेंट बॉक्स में सेंट कर देना है मैं एक जांपल आपको दे रहा हूं ठीक है राइट सेम इसी से रिलेटर है कुछ जादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है मैं इस बार लिख रहा हूं कि जो भाई A O है ठीक है वो आपको 13 सेंटीमीटर है ओके और इस बार मैं लिख रहा हूं कि जो A B है ओके वो आपको 24 सेंटीमीटर है तो find find O C is what ठीक है इसका वैलू आप कमेंट बॉक्स में सेंट कर देजएगा ओके ठैंक यू झाल आपको